हेलो एवरीवन, दोस्तों अगर आप लोग बनना चाहते हैं कमांडो तो आप लोगों के पास एक बहुत ही सुनहरा अवसर है, एक बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। क्या प्रोसीजर होगा, किस तरीके से आप एक कमांडो बन सकते हैं, कांस्टेबल के तौर पर आप लोगों की सीधा नियुक्ति एक कमांडो के तौर पर होगी, इससे बेहतर क्या हो सकता है। इसके लिए आपको फिजिकली फिट होना होगा, फिजिकल के मार्क्स होंगे क्या, Selection Procedure क्या होगा, कौन-कौन इस फॉर्म को भर सकता है और किस तरीके से आप लोगों का पूरा Selection Procedure चलेगा, उस सारी चीज़ों की डिटेल मैं आप लोगों को इस वीडियो में दूंगा। काफ़ी बच्चों का कमेंट्स आ रहा था कि सर इसको एक्सप्लेन कर दो कि क्या-क्या चीज़ें होने वाली है, एज क्वालि-, एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, कौन-कौन इस फॉर्म को फिल कर सकता है, सारी की सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स इस वीडियो के अंदर है। तो ध्यान तक आखिरी तक सुनिएगा, आपके हर एक क्वेश्चन का जवाब इस वीडियो में है। इस फॉर्म को फिल करने से पहले इस वीडियो को जरूर देख लेना अगर आप चाहते हैं आपसे कोई गलती ना हो, अगर आप जानना चाहते हैं इस Selection Procedure के बारे में। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप आने वाले दिनों में किसी भी गवर्नमेंट जॉब से अपडेट खुद को रखना चाहते हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहीं पर मिलेगा आपको सबसे सटीक, सही और सबसे जल्दी उस वैकेंसी के बारे में जानकारी, जो कि पूरा नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद आप लोगों को दिया जाता है, ताकि आप छोटी से छोटी भी गलती ना करें। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको पसंद आए। तो दोस्तों आप लोगों के लिए 520 वैकेंसी आया है हरियाणा में। तुरंत आप लोगों के लिए तुरंत एक सवाल उठता है, जैसे ही किसी अदर स्टेट में वैकेंसी आता है, क्या कोई दूसरी स्टेट का कैंडिडेट भी इस फॉर्म को भर सकता है? जी हाँ, बिल्कुल भर सकता है, क्योंकि इन्होंने खुद लिखा है जनरल या अदर स्टेट के लिए जो फीस होगा वो हंड्रेड रुपीज होगा। तो यहां से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि दूसरे राज्य के छात्र भी इसको भर सकते हैं। लेकिन दूसरे राज्य के जो S C, S T, O B C वगैरह कैटेगरी में आते हैं वो यहाँ पर जनरल काउंट होंगे। तो इसका मतलब ये है कि आप लोग भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और हरियाणा वाले तो कर ही सकते हैं। हरियाणा के अंदर जो रिजर्व कैटेगरी में आते हैं, जैसे ओबीसी हुआ, एससी हुआ, एसटी हुआ, उनके लिए पच्चीस रुपये फीस होगा, सिर्फ मात्र पच्चीस रुपया। ठीक है, अब 520 वैकेंसी है, इसके लिए एज क्वालिफिकेशन मतलब आप लोगों का क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, आप लोगों का 12वीं पास होना जरूरी है कि आप लोगों ने ट्वेल्थ पास कर लिया हो। दूसरा, टेंथ तक आपके पास हिंदी, जब आपने टेंथ पास किया हिंदी या संस्कृत में से आपके पास कोई एक सब्जेक्ट रहा हो तभी आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। टेंथ में हिंदी या संस्कृत में से कोई एक सब्जेक्ट और ट्वेल्थ आपका पास हो चुका हो तभी आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। ठीक है, कब से शुरुआत होगी इन फॉर्म को भरने की, तो आप देख रहे होंगे 14 जून, यानी कि आज से 4 दिन बाद आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं।
और 29 जून 2021 तक ही आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे और 5 जुलाई तक आपका जो है फी का पेमेंट करना है, 5 जुलाई, ये याद रखिएगा। दोस्तों यहां पर मैंने हाईलाइट में लिखा एप्लीकेशन फॉर्म, क्योंकि जब भी हरियाणा का कोई वैकेंसी आता है तो वहां पर बहुत इंपॉर्टेंट होता है एप्लीकेशन फॉर्म। आप भरकर इस फॉर्म को ऐसे ही ना छोड़ें, उसकी हार्ड कॉपी निकाल लें, जो फी का पेमेंट करेंगे वो निकाल लें और जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको उसके साथ लगा के भेजने हैं वो सारे निकाल लेना। क्योंकि जब आप इस Selection Procedure में भाग लेंगे, हरियाणा में क्या होता है कि पूरा का पूरा फॉर्म आपसे मंगाया जाता है, एप्लीकेशन फॉर्म भी, फी एप्लीकेशन भी, जो आपने चालान कटवाया वो भी, मतलब सब कुछ ए टू जेड आपको संभाल के रखना है। इसकी आगे बहुत जरूरत पड़ेगी, अगर ये आपका खो गया तो आपका सिलेक्शन मतलब वहीं पर रद्द कर दिया जाएगा। तो ये भी आप याद रखिएगा कि जब आप फॉर्म भरे उसको ध्यान से तो भरना ही है, उसको ध्यान से संभाल के रखना भी है, ठीक है। अब कौन कौन भर सकते हैं? एक तारीख को, 1 जनवरी 2021 को जिनका एज 18 साल से ज़्यादा हो चुका है और 21 साल से कम है, वे सभी किसी भी राज्य से आते हों, वे सभी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बाकी हरियाणा के लिए थोड़ा जो है कैटेगरी वाइज डिपेंड भी करता है, उनको कोटा मिला है। तो 1 जनवरी 2021 को आपका एज 18 से ज़्यादा होना चाहिए और 1 जनवरी 2021 तक 21 साल से आप लोगों का एज कम होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। क्लियर है? दूसरा, अब सबसे पहले आप लोगों का क्या होगा, आपने फॉर्म फिल किया, सारी चीजें हुई, सबसे पहले आपका होगा पीएसटी, ठीक है, यानी कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह और साथ ही साथ आपका फिजिकल। यहाँ पर फिजिकल के भी आप लोगों के मार्क्स होंगे। देखो कमांडो बनना है, इसका मतलब आपको बहुत ज़्यादा एक्टिव होना चाहिए और कमांडो के तौर पर चुस्त दुरुस्त लेने के लिए ही इन्होंने एज जो है वो 18 से 21 के बीच में रखा है। पूरा प्रोसीजर समझाता हूं। हाइट कम से कम 175 सेंटीमीटर होना चाहिए, तभी आप इस जॉब के लिए क्वालिफाई करेंगे। 175 सेंटीमीटर, उसके भी आपको मार्क्स मिलेंगे। मान लो आपका हाइट 175 से 178 के बीच में है तो आप लोगों को 6 नंबर मिलेंगे। 175 सेंटीमीटर से 178 सेंटीमीटर के बीच में जिनका हाइट है उनको 6 नंबर मिलेंगे आउट ऑफ 10, ठीक है। आप लोगों का पूरा जो फिजिकल प्रोसेस होगा वो 40 नंबर का होगा। दूसरा हाई जंप, उसमें जैसे 178, फिर अगर आपका हाइट 181 सेंटीमीटर 175 से 178 के बीच में है तो आपको मिलेंगे 5 नंबर। सॉरी मैंने क्या बोला, अगर आपका हाइट 175 से लेकर 178 तक है, सॉरी मैंने थोड़ा गलत बोल दिया था शायद, तो आपको मिलेंगे 5 नंबर। 178 से ऊपर है तो आपको मिलेंगे 6 नंबर। 181 से ऊपर है 184 तक आपको मिलेंगे 8 नंबर, और अगर आपका हाइट 184 से ऊपर है तो आपको मिलेंगे 10 नंबर। I think clear हो चुका होगा हाइट का फंडामेंटल क्या है। 10 नंबर में से आपको मार्क्स दिए जाएंगे हाइट पर भी। हाइट में अगर आप 175 से ऊपर है तो 5, 178 से ऊपर है तो 6, 181 से ऊपर है तो 8 और एक सौ चौरासी से ऊपर है तो 10 नंबर आपको मिलेंगे। उसके बाद आपका आता है फिजिकल के दिन आपका जो होगा वो होगा हाई जंप, कि आप कितना ऊंचा कूद पाते हैं। आपको 3 मौके मिलेंगे हाई जंप में। अगर आप हाई जंप 137 सेंटीमीटर कर पाते हैं, 137 सेंटीमीटर, तो आप लोगों को 10 नंबर मिलेंगे। और चिनअप्स में आप लोगों को 8 चिनअप्स लगाने होंगे, जिसमें आपका ये जो चिन्ह है, ये ठोड़ी है, जो भी आपका वो आयरन रोड होगा उससे ऊपर जाना चाहिए, तभी आपका एक काउंट होगा। अगर आप ऐसे करते हैं और नीचे ही रह गया, ये उससे ऊपर नहीं जा पाता, तो आपका काउंट नहीं होगा और इसके आपको मिलेंगे 10 मार्क्स। 2 किलोमीटर का फिर आपका रनिंग होगा और जो ये रनिंग होगा इसको आपको 7 मिनट 30 सेकंड में करना है। इसके भी मार्क्स आपको डिवाइड कर दिए जाएंगे, जो सबसे पहले करेगा 10, इस तरीके से आपके मार्क्स डिवाइड किए गए हैं। तो 40 नंबर का आपका फिजिकल होगा जिसके मार्क्स अलग से होंगे। ये क्वालिफाइंग नेचर नहीं है, जो आपका फिजिकल है वो क्वालिफाइंग नेचर नहीं है, इसमें भी आपको स्कोर करना पड़ेगा। जो जितना बेहतर करेगा उसकी अपॉर्चुनिटी, जॉब अपॉर्चुनिटी बढ़ जाएगी। जैसा कि आपने बोला यहाँ पर फिजिकल बहुत मायने रखता है, आपका फिट दुरुस्त होना बहुत जरूरी है। उसके बाद आपका होगा रिटन एग्जाम। रिटन एग्जाम में आप लोगों का 60 नंबर का ये पेपर होने वाला है, ठीक है। 60 नंबर का पेपर होगा जिसमें 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 क्वेश्चन आएंगे जो हरियाणा जीके से संबंधित होंगे, मैथ्स के होंगे, हिंदी होगा, पर्टिकुलर सारी चीजें आप लोगों की होने वाली है। मैथ्स, हिंदी, रीजनिंग और कंप्यूटर और हरियाणा जीके, बाकी सेंट्रल जीके। टोटल 60 क्वेश्चन, सॉरी 100 क्वेश्चन 60 मार्क्स के आप लोगों के होंगे, यानी कि हर एक क्वेश्चन जो है वो आपका 0.60 मार्क्स का होगा। कितने का? 0.60 मार्क्स का आपका हर एक क्वेश्चन होगा और इसके लिए यह भी आप लोगों का क्वालिफाइंग नेचर होगा। मान के चलना कम से कम 60 से 65% आपको यहाँ पर स्कोर करना पड़ेगा 60 में से, यानी कि 40 के आसपास तो नंबर आप लोगों को लाने होंगे। नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। अगर आप ये कर पाते हैं तो आपको सेलेक्ट किया जाएगा as a commando in Haryana, ठीक है। तो आप हरियाणा में पुलिस में कांस्टेबल के तौर पर कमांडो के रूप में काम करेंगे, जो कि एक बहुत ही बेहतर अपॉर्चुनिटी होगी आज के युवा के लिए। दोस्तों I think आपको पूरा Selection Procedure समझ में आ गया होगा। आप 14 तारीख से फॉर्म को भर सकते हैं, 29 तारीख तक, तो आपको 15 दिन ही मिलेंगे, तो जल्दी करिएगा। कोई भी डाउट हो तो नीचे आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कोई भी जॉब अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बेल आइकन दबा के रखिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो डालूं उसके तुरंत अपडेट्स आपको मिलते रहें। वन मोर थिंग, बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं कि सर अभी 2-3 दिन तक शायद मैं आप लोगों को कोई चीज़ें ना पढ़ा रहा हूं, लेकिन 13 तारीख से मेरी आपको रेगुलर वीडियोस मिलने लगेगी पढ़ाई के लिए भी। थोड़ा मैं बिजी हूं 13 तारीख तक। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, जो भी जॉब नोटिफिकेशन वगैरह है वो आपको इस चैनल पर नहीं मिलेंगे। तो किसी भी जॉब का नोटिफिकेशन पाने के लिए मैं आपसे कहूंगा कि आप मेरे दूसरे चैनल आकाश राठी को, जिसका मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, कमेंट सेक्शन में भी लिंक डाल दूंगा, उस चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सभी जॉब के नोटिफिकेशन आपको उसी पर मिलेंगे, जॉब की डिटेल्स उस पर मिलेगी, कौन सा एडमिट कार्ड कब आएगा, क्या स्ट्रेटेजी होगा, सारी चीजें इस चैनल पर मिलेगी। ये चैनल सिर्फ पढ़ाई के लिए है।
आ, और आने वाले दिनों में 10-15 दिन बाद आपको जितनी भी जॉब से रिलेटेड क्वेरीज हैं आपकी इसी चैनल पर होगी, जो कि आकाश राठी के नाम से होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा के रखिएगा ताकि कोई भी अपडेट आपको मिले आप उससे वंचित ना हो, आपके पास सारी अपडेट पहुंचते रहे। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।